हलो मैं हूँ आपके साथ प्रेणा शर्मा फिल्म इंडस्री का पावर कपल रालिया यारी की आलिया और रंडबीर कपूर दोनों ही वैसे हमेशा ही चर्चाओं में रहते हैं चर्चा हो चाहे प्रोफेशनल लाइफ की या पर्सनल लाइफ की आज जो हम आपको खबर बताने जा रहे हैं वो जुड़ी है इनकी पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों लाइफ से दरसल रंडबीर कपूर अब परेशान हो चुके हैं और वो भी आलिया भट से इतना ही नहीं इसकी शिकायत भी वे करने लगे हैं अब शादी से पहले यूँ नाराज होना सही नहीं है खेर आपको बताते हैं कि आखिर क्यों नाराज है रंबीर आलिया से और किस से उन्होंने की है आलिया की शिकायत दरसल गंगुबाई काठियावाडी फिल्म का नाम तो आपने सुना ही होगा आलिया अपने काम को लेकर कितनी डेडिकेटेड है ये भी सब जानते हैं तो आलिया बिजी है अपने फिल्म गंगुबाई के साथ और हाल ही में वे निर्देशक संजलिला भंसाली के साथ बर्लिन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिमल में पहुँची यहां गंगुबाई काठिया वाडी का प्रीमियर हुआ इस दौरान भंसाली और आलिया मीडिया और फैन से भी रूबर हुए तो इसी समय का एक वीडियो इन दिनो नजर आ रहा है जिसमें संजलिला भंसाली से गंगुबाई के किर्दार और आलिया भट को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा मुझे लगता है कि आलिया भट असल जिंदगी में भी गंगुबाई के किर्दार में रहती है उनके बॉइफरेंड रन्बीर कपूर मुझसे एक दिन इनकी शिकायत कर रहे थे कह रहे थे कि आलिया घर पर भी गंगुबाई की तरह ही बात करती है वे पूरी तरह से इस कैरेक्टर में ढल चुकी है इससे पहले भी संजलीला बंचाली ने आलिया भट के डांस की भी काफी तारीफ की थी खैर आलिया भट की फैन फॉलोइंग का तो कहना ही क्या उनके एक्टिंग स्किल्स ही है ऐसे जिनोंने उन्हें आज इस मुकाम पर पहुचा दिया है और बात की जाए रणबीर कपूर और उनकी जोडी की तो ये फैन्स को काफी पसंद है दिकी कोशल और कैटरीना कैफ की शादी के समय से ही रालिया की शादी का भी इंतजार हो रहा है उनके फैन्स इस चीज़ का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं खैर आलिया भड़ और अनबीर कपूर की शादी की डेट तो कंफर्म नहीं हुई है लेकिन उनके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के बारे में आपको बताएं तो वह जल्द ही SS राजमौली के फिल्म आरारार और अनबीर कपूर के साथ फिल्म ब्रह्मास्तर में नज़राएंगी यह ऐसे फिल्म है जिसमें ये रियल लाइफ का पल बड़े परदे पर नज़राएगा नमस्का